हाई गाईज, वेलकम बैक टू मैं चैनल, तो कैसे आप सब आज मैं बनाने जारी हूँ बहुती टेस्टी कार्ली ब्रेट की रेसिपी, अगर आप में चैनल में नए हैं तो जल्ली से सब्सक्राइब कर लें, तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, मैंने उसके लिए ले लिय मखल, मखल हम हलका से मेल्ट कर लेंगे, बटर में डालेंगे हम हाफ चमज चिली फ्लेक्स, हाफ चमज डालेंगे ओरिगानो, तीन चार ले लेंगे कार्लिक, ग्रेट कर लिए मैंने इसको, और थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया, मिक्स कर लेंगे, इसको, मैंने या पर सॉल्टेट बटर यूज कर आए, इस वज़े से मैंने इसमें सॉल्ट नहीं डाला है, अगर आप अंसॉल्टेट बटर लेते हैं, तो आप इसमें नमक थोड़ा सा डाल दे, स्वाधन उसार, अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ब्रेड में स्प्रेट कर लेंगे, आप चाहें तो ब्रेड में दो स्लाइस करके भी यूज कर सकते हैं, मैं सिंगल होल ब्रेड यूज कर रही हूँ, सभी ब्रेड में लगा लेंगे, चाहरो ब्रेड में मैंने ब्रेड लगा लिया है, अब इसे हम सेख लेंगे, अब हम एक पैन ले लेंगे, गैस का फ्लेम लो करके, जिस तरफ हमने ब्रेड लगाया था, वो वाला पैन साइड होगा, एक बारी में जितने आपके ब्रेड आए पैन में आप उतना ही रखे, जो साइड हमारा उपर है, अब हम इधर भी बटर को लगा लेंगे, दोनों तरफ बहुत ही क्रिस्पी टेस्ट आता है, आप इसे ज़रूर बना के देखे अपने घर में, चार ओर अच्छे से फिलाए उपर की साइड भी मैंने बटर लगा लिया है, अब हम इसे ढख देंगे दो मिनट के लिए, गैस का फ्लेम बिलकुल लो रखेंगे हम, दो मिनट बाद हम चेक करेंगे, पलट लेंगे ब्रेड को, अब हम दूसरी साइड जो पकाएंगे, हम गैस का फ्लेम लो करके बीना ढ पकाएंगे, और आप देख सत्यों कितने अच्छे से इसका कलर आया है, बहुत ही टेस्टी गार्लिक टोस्ट बनके तयार होता है, इसी तरीके से हम बाकिये टोस्ट भी बना लेंगे, एक मिनिट बाद हम इसे एक और चेक करेंगे, और तयार है हमारा दोनों तरफ से क्रिस और एक चमस मियोनीज, मिक्स कर लिंगे इसको, ये टिप खाने में बहुत ही जादा टेस्टी लगता है, अगर आप गार्लिक टोस्ट बनाते हैं तो ये भी बनाएं इसके साथ जरूर, तो तयार है हमारी बहुत ही टेस्टी गार्लिक टोस्ट की रेसिपी, एक बार इसे आ किसाथ थां आप एरिटाद 주ो आपे और में बनाभा टेस्टी!